नमस्का मैं हूँ दूट्र मिनाक्षी जोशी और आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल में यह मैंने यहां एक कड़ाई चड़ाई है और किसले चड़ाई है यह मैं बता देती हूँ कि आज मैं सिंपल सा दलिया बनाने जारी बहुत ही सिंपल तरीके से भी ज्यादा ताम जाम नहीं रखना और जो जितने भी लोगों हैं जिनको आती नहीं है दलिया बनाना सिंपल दूद में वह मैं बनाना बता रही हूं आपको यह देखिए मैंने कड़ाई चड़ाई इसमें डाल दी मैंने दो चमस देशी गी और अब इसको दलिया जो है न बूणने के बाद दलिया जो होता है उसका टेस्ट जो इनांस हो जाथा है यह थोड़ा सा भूण रही हूं डलियु देसी गी में ही दलिया सवाद बनता है थोड़ा सा देसी गी जो है हमें डाल देना चाहिए ताकि टेस्ट अच्छा आए इसे यह देखिए दल्या जो है हमारा बुन चुका है अब हम क्या करेंगे बहुत ही सिंपल ट्रिक है बहुत सिंपल से है दल्या हाद यह कोई लग बगाता है बनाना लेकिन यह आप इस तरह से बनाएंगे तो बहुत ही स्वाधिस्ट बनेगा दल्या हमारा अब वह जो है इसमें मैंने पाने डाल गया और गैस को कद्या है मैंने थोड़ा सा तेज लग बग मैंने एक रिट गलास पाने डालना है ताकि यह दल्या थोड़ा सा पक जाए अच्छा सा बन जाए ताकि यह देखिए जो दल्या है वो बन रहा है हमारा यह देखिए मैंने ना दल्ये में जो पानी डाला था एग लास वो पानी जो है बिल्कुल अब्जोर्ब कर लिया मैंने अब एग लास वो पानी इसमें डालाय ताकि छो है थोड़ा सा दूद जो है लिए जब अम डाले तो यह फूला फूला सा एकदम कुछ पक जाए तो थोड़ा हमें पकाना है यह देखिए यह थोड़ा थोड़ा पक रहा है ना यह देखिए अब हम क्या करेंगे आप जो हमने दूद पहले से गरम करके रखावा हैं वो दूद जो है इसमें डाम दिए अंदाजे से हम दूद डाल रहे हैं आपको जितनी रिक्वाइर्मेंट हो उस हिसाब से आप दूद और पानी की मात्रा को घटाया बढ़ा भी सकते हैं यदि आपको ठीक दल्या चाहिए पानी आ और दूद आप ज्यादा भी मिना सकते हैं और यदि आपको दल्या जो है वो पटला चाहिए तो आप उसको दूद की मात्रा को बढ़ा सकते हैं यह देखिए मैंने दूद इसमें डाल दिया है यदि हमें और भी आवशक्ता हुई दूद डालने की तो हम और भी दूद डाल देंगे मैंने इसमें डाल दिया अब हम क्या करेंगे अब गैस को एक बार सिम कर देंगे तेज आंच पर हम दल्य को नहीं पताएंगे नहीं तो यह निच्छे से लग जाएगा फिर अब मैं इसको क्या करते हैं हर दो मिनिट में मैं संभाल लूँगी इसको डखके रख देखिए यह देखे मैंने रिक्वायर्मेंट के इसाब से और मैंने दूर डाल दिया और थोड़ा सा पानी मैने गरम करके भी डाल दिया था यह देखिए मारते रहना है तिन दो मिनिट में नीचे कड़ी यह निचे जो है लगने कर रहता है दल्या देखिए कम से कम ये चार-पांच जणों का आराम से मतलब बन जाएगा हमारा दलिया जो है और यदि बच भी जाए तो आप जो है दूसरे दिन आराम से इसको खा सकते हैं दलिया ऐसा हमारा बनेगा जैसे एक दम उलायम और इतना स्वादिष्ट दलिया और आप इसमें क्या डालूंगी मैं आपको दिखाती हैं अभी हमारा दलिया जो है वह पका नहीं है ये दिखिए मैं आप लागे दिखा देते हूं थोड़ा कम दिखिए थोड़ा सा कसर है दलिया तो इसको मैं धाके रख देती हूं एक त्परफ यह अब यह ना दूद में मैंने शक्कर को मिक्स कर दिया है अब मैं इसको छलनी से चाण लूंगै अच्छा आप की इजरी माना ऐसे जालत हो देखिए अब मैंने क्यों चाना और क्यों मैंने दुद में यह मिंक्स किया यह देखिए कितने मिट्टी है इसमें यह देखिए तो नीचे जू है यह मिट्टी-मिटी सी होती है कुछ जाले बगरा हो यदि शक्कर आपके अच्छी नहीं हो तो आप इसको इस प्रकार से यद दल्या तयार यह हमारा एक प्रकार से कड़ाई वाला जो है दल्या बन गया है अब इसको मैं 2-3 मिनट के लिए पकाऊंगी और फिर मैं आपको सर्व करके दिखाऊंगी दोस्तों कि हमारा कड़ाई वाला जो है दल्या कैसा बना है अब है ना दल्या बिल्कुल पक गया है हमारा यह देखिए एक दम पक के तयार हमारा दल्या दल्या यह देखिए यह देखिए है ना कितना लाजवाब हमारा दल्या बना है आप चाहें तो इसमें कुछ भी डालें चाहे बेशक्से आपकी इच्छा है ड्राइफ रूल डाले या आप जो हैं वो इसमें जो इलाची पाउडर वो भी डाल सकते हैं लेकिन मैं कुछ नहीं डालूंगे बिल्कुल सिंपल दलिया बनाए यह और बिल्कुल ही सिंपल दलिया मैंने बनाया अब हम इसको सर्व कर लेते हैं और हमारा दलिया बना है लाजवाब यदि आपको यह देखे हैं स्वादिश तलिया बन के तैयार हो जाएगा हमारा